Welcome to the channel educational Unnati. इस वीडियो में कवर करेंगे deled फर्स्ट सेम के लिए जो आपका पेपर है, बाल विकास एवं सीखने की प्रक्रिया। इसके लिए यहाँ पर अधिगम यानी कि learning के टॉपिक को हम कवर करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इसमें सबसे पहले बताया गया है अधिगम होता क्या है। तो learning का क्या मतलब है? learning एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस होता है जो कि एक व्यक्ति में, एक स्टूडेंट में जन्म से लेकर मृत्यु तक चलता रहता है। व्यक्ति अपने अनुभव के द्वारा ही, अनुभव के आधार पर ही चीज़ों को सीखता रहता है और अपनी नॉलेज को अपग्रेड करता रहता है। इसी जो व्यवहार में उसके परिवर्तन आता है, उसके बिहेवियर में जो चेंजेस आते रहते हैं टाइम टू टाइम, जो मैच्योरिटी को गेन करता है, अपनी नॉलेज को अपडेट करता है, इसे ही हम learning कहते हैं। learning जो है कई सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, जैसे कि एक व्यक्ति की सीखने की शक्ति कितनी है, रुचि कितनी है, यानी कि किसी चीज़ को सीखने में आपका इंटरेस्ट कितना है, वो चीज़ जो है आपकी learning को एक्टिव या पैसिव बनाती है। तो इस तरह से यहाँ पर एक एग्जाम्पल भी दिया गया है कि जब बच्चे को हम किसी चीज़ को छूने से रोकते हैं और उसके बाद बच्चा अपना एक एक्सपीरियंस गेन करता है उस चीज़ से, जैसे आग से हाथ, आग को छूने के लिए हम रोकते हैं बच्चे को, लेकिन जब बच्चा एक बार छू लेता है और वो जल जाता है तो उसकी इसमें learning हो जाती है। वो जानता है कि आग ऐसी चीज़ है जिसे हमें छूना नहीं है। तो ये जो खुद का उसका एक्सपीरियंस होता है, इस एक्सपीरियंस से उसकी learning हो चुकी होती है कि ये आग है और इसे हमें नहीं छूना है। इस तरह से अलग-अलग डेफिनेशंस यहाँ पर दी गई, दी गई हैं learning के लिए। अधिगम के बारे में क्रो एंड क्रो ने बताया है कि सीखना आदतों, ज्ञान तथा अभिवृत्तियों का अर्जन है। सीखने को हम आदतों का, ज्ञान का और अपनी अभिवृत्तियों का एक्विजिशन कहना कहते हैं, इसका अर्जन करना कहते हैं। यहाँ पर बताया गया है कि सीखना, learning जो है एक यूनिवर्सल प्रोसेस होता है, सार्वभौमिक प्रक्रिया है, क्योंकि ये हमेशा हर स्टेज पर चलती है। अपने अनुभवों के द्वारा ही हम सीखते हैं, वातावरण के में क्रियाशीलता के द्वारा सीखते हैं, समायोजन से सीखते हैं और यह जीवन भर चलने वाली लाइफ लॉन्ग प्रोसेस होती है learning, और इससे बिहेवियर में चेंजेस होते हैं। इस तरह से यहाँ पर कुछ फैक्टर्स हैं जो हमारी learning को जो है इफ़ेक्ट करते हैं। तो शिक्षण अधिगम को प्रभावित करने वाले कुछ कार-, कारक बताए गए हैं। Factors influencing teaching learning process, इसमें सबसे पहला फैक्टर बताया गया है यहाँ पर बालक का शारीरिक तथा मानसिक स्वास्थ्य। तो बच्चे का शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य जितना अच्छा होगा वो उतनी जल्दी चीज़ों को गेन कर सकता है। यहाँ पर जो है मैच्योरिटी के साथ साथ ये डिपेंड करता है कि उसकी फ़िज़िकल और मेंटल हेल्थ कितनी है, अच्छी है। तो अगर एक स्टूडेंट या एक पर्सन फिज़िकली और मेंटली फ़िट है तो वो उसकी learning जो होती है वो दोगुना तेज़ी से होती है। वो अच्छे से जो है और कम समय में नई चीज़ों को सीख लेता है। देन सेकेंड फैक्टर यहाँ पर आ जाता है मैच्योरिटी का। तो मैच्योरिटी का मतलब हो जाता है कि हम जिस इंसान को कुछ सिखाना चाहते हैं वो उसके मेंटल लेवल के अकॉर्डिंग होना चाहिए, वो उसकी एज के अकॉर्डिंग ही होना चाहिए। अगर आप छोटे बच्चे को कह देंगे कि वो किसी चीज़ को संभाल सके, लीडरशिप कर सके, ज़िम्मेदारी उठा सके, तो उसमें ये गुण अभी नहीं होता है। तो इसलिए आप बच्चों के अकॉर्डिंग ही उनको जो है कोई काम देते हैं। देन यहाँ पर थर्ड हो जाता है फैक्टर सीखने की इच्छा, विल टू लर्न. जब बच्चे में सीखने की इच्छा होगी तो उसकी learning जो है बहुत अच्छे से हो सकती है, तो ये भी एक कारक हो जाता है। देन मोटिवेशन, मोटिवेशन का मतलब हो जाता है कि एक बच्चा कितना सीखने के लिए उस चीज़ को इच्छुक है। अगर उसमें जो है वो मोटिवेशन होता है तो वो अपनी learning को इन्हांस कर सकता है और एक टॉप लेवल दे सकता है यहाँ पर। नेक्स्ट फैक्टर जो हो जाता है वो नेचर ऑफ सब्जेक्ट मैटर हो जाता है। तो बच्चा क्या सीखना चाहता है, किस विषय में के बारे में जानना चाहता है, इसके अनुसार ही वो अपनी रुचि को बनाता है। तो यहाँ पर विषय सामग्री का स्वरूप होना बहुत ज़रूरी होता है। नेक्स्ट वातावरण। वातावरण का मतलब हो जाता है कि यहाँ पर कौन सा एनवायरनमेंट है बच्चे के लिए जिसमें वो learning कर सके। अगर आप पढ़ाई करना चाहते हैं तो आपको एक ऐसा एनवायरनमेंट चाहिए होता है जिसमें आप कंसंट्रेशन कर पाएँ। तो अगर आपको किसी जो है म्यूज़िक वाले रूम में बिठा दिया जाए, कहीं शोर शराबा हो रहा हो वहाँ बिठा दिया जाए, तो आपकी जो learning है वो अफेक्ट होगी इस इन्वायरमेंट से। इसलिए ज़रूरी होता है कि इन्वायरमेंट बहुत ज़रूरी है learning के लिए। देन यहाँ पर effective methods of learning के बारे में बताया गया है। कुछ मेथड्स यहाँ पर ज़रूरी होते हैं learning के लिए, जिसमें सबसे पहले हो जाता है करके सीखना, दूसरा है अनुकरण द्वारा सीखना, तीसरा है निरीक्षण द्वारा सीखना, परीक्षण द्वारा सीखना, सामूहिक विधियों से सीखना, सम्मेलन तथा विचार गोष्ठी विधि द्वारा सीखना, प्रोजेक्ट मेथड द्वारा सीखना और ग्रुप learning के थ्रू सीखना। तो एक एक करके सबको समझेंगे one by one. Effective methods होते हैं कुछ learning के, जिसमें learning बाय डूइंग करके सीखना सबसे पहले आता है। तो एक बच्चा उन सारे कार्यों को ज़्यादा अच्छे से कर सकता है जिसको वो खुद कर चुका हो। लाइव एक्सपीरियंस अगर बच्चा करता है किसी चीज़ के बारे में तो उसे अच्छे से पता होता है। तो जैसे जिन सब्जेक्ट्स को या जिन क्लास को बच्चा पढ़ चुका होता है उनके बारे में उसकी नॉलेज जो है एक अच्छे लेवल पर बिल्डअप हो चुकी होती है। तो इसलिए इसलिए इसको हम learning बाय डूइंग कहते हैं। learning बाय डूइंग का मतलब हो जाता है कि अगर आप किसी भी एक्टिविटी में बच्चे को इन्वॉल्व कर रहे हैं तो वो खुद करेगा, हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस को जो है रिसीव करेगा, उसके बाद उसकी जो है कॉन्सेप्ट बिल्डअप होंगे। तो इस तरह से यहाँ पर जो बच्चा सीखता है उनको कभी भूलता नहीं है, उनके बारे में खुद जो है अपनी एक कॉन्सेप्ट को बिल्डअप करता है। देन यहाँ पर नेक्स्ट इफेक्टिव मेथड हो जाता है अनुकरण के द्वारा सीखना, learning बाय इमिटेशन। इसका मतलब हो जाता है कि यहाँ पर बच्चा जो है शैशव काल से ही कुछ ना कुछ सीखने लगता है, इमिटेट करने लगता है अपनी फैमिली को देखकर, अपने नेबरहुड को देखकर। उसके बाद वो जब स्कूल में आता है तो अपने टीचर्स के थ्रू, अपने पीयर ग्रुप के थ्रू सीखता है। देन जब वो अडल्टहुड में होता है तब अपने जो है कॉलेज के थ्रू सीखता है, यूनिवर्सिटी में बच्चा सीखता है। तो इस तरह से ये जो प्रोसेस है वो उसकी लाइफ में जो है चलता ही रहता है। कभी वो सोसाइटी से सीखता है, कभी मल्टीमीडिया सोर्सेज से सीखता है, मास मीडिया सोर्सेज से सीखता है, कभी जो है अपने घर से सीखता है, फैमिली से सीखता है। तो इस तरह से जो है इमिटेशन के थ्रू बच्चे की learning होती रहती है। देन निरीक्षण के करके सीखना, यानी कि learning बाय ऑब्जर्वेशन। बच्चा जिस एनवायरनमेंट में रह रहा है वहाँ जो है डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप से कुछ ना कुछ ऑब्जर्व किया करता है। तो ये जो ऑब्जर्वेशन होता है उसका डायरेक्टली और इनडायरेक्टली वो उसकी learning के लिए बेनिफिशियल होता है और एक एसेंशियल पॉइंट हो जाता है। यहाँ पर जिन चीज़ों में बच्चा खुद इन्वॉल्व होगा उसे जो है डायरेक्ट एक्सपीरियंसेस कहा जाएगा। उसके बारे में बच्चे की जो नॉलेज है वो बहुत प्योर नॉलेज होती है, क्योंकि वो जो है उसके सेंसेस के थ्रू सीखता है, वो उस सारी नॉलेज को महसूस करता है। इनडायरेक्ट नॉलेज कौन सी होती है? जो बच्चे ने किसी और के थ्रू महसूस की हो, किसी और के ऑब्जर्वेशन के थ्रू ली हो। नेक्स्ट यहाँ पर मेथड हो जाता है learning बाय टेस्टिंग का, परीक्षण करके सीखना। तो जब आप किसी चीज़ का टेस्ट करते हैं, कोई टेस्ट करते हैं और उसके बाद उस चीज़ के बारे में नॉलेज बिल्डअप करते हैं तो उसे learning बाय टेस्टिंग कहा जाता है। जैसे कि बच्चे जो है किताब में गिनती को पढ़ते हैं और तो प्रथम दृष्टि में उसका कोई महत्व उसे, महत्वपूर्ण स्थान उसे नहीं लगता है, लेकिन जब आगे चलकर वो बढ़ते हैं तो उसी सारी गिनतियों को, उन्हीं सारे जो है सामाजिक अध्ययन को, भौगोलिक अध्ययन को अपनी लाइफ में वो देखते हैं। तो बच्चा जिन भी नॉलेज को पढ़ता है, जैसे जो भी अपने प्राइमरी एजुकेशन में, सेकेंडरी एजुकेशन में या यूनिवर्सिटी लेवल पर सीखता है, तो बड़े होकर बच्चे उन्हीं सारी learning को, उन्हीं सारे नॉलेज को अपने रियल लाइफ एक्सपीरियंस में रखते हैं, अपनी रियल लाइफ में रखते हैं और उसके बाद अपने जो है जीवनचर्या को चलाते हैं। नेक्स्ट मेथड यहाँ पर इम्पॉर्टेंट हो जाता है सामूहिक विधियों द्वारा सीखना, learning by group method. Group method का मतलब हो जाता है कि यहाँ पर जो learning होगी वो उनके पेयर ग्रुप में होती है। तो ग्रुप में बच्चे यहाँ पर सीखते हैं, डिस्कशन करते हैं एक दूसरे के साथ में।
कि उनकी जो है learning यहाँ पे कंप्लीट होती है। ग्रुप मेथड में कई सारे सब मेथड्स इंक्लूड होते हैं, जैसे कि कॉन्फ्रेंस या सेमिनार में सीखना। कॉन्फ्रेंस या सेमिनार का मतलब हो जाता है कि वहाँ पर जो है विचार विमर्श करे जाते हैं, एक दूसरे से लोग डिबेट करते हैं, डिस्कशन करते हैं, तब जाके किसी कंक्लूज़न पे आते हैं। तो ये कॉन्फ्रेंस किसी एक स्पेसिफिक टॉपिक से रिलेटेड हो सकती है, सेमिनार भी किसी एक टॉपिक से रिलेटेड होगा, तो ये भी एक learning का इफ़ेक्टिव मेथड होता है। देन जो कि ग्रुप मेथड में इंक्लूड होता है। Then next group method आ जाता है यहाँ पर प्रोजेक्ट बेस्ड learning. प्रोजेक्ट विधि जो होती है वो यहाँ पर ग्रुप learning होगी। ग्रुप learning का मतलब है कि यहाँ पर दो या दो से ज़्यादा या एक पर्टिकुलर ग्रुप होगा जो एक पर्टिकुलर एक्टिविटी में इन्वॉल्व होगा। उसमें जो है कंपटीशन भी हो सकता है कई सारे ग्रुप्स के बीच में। यहाँ पर जो ग्रुप learning होगी वो प्रोजेक्ट रिलेटेड होती है। प्रोजेक्ट रिलेटेड का मतलब हो जाता है कि इसका एक स्पेसिफिक टॉपिक होता है जिस टॉपिक पर बच्चे यहाँ पर वर्क करते हैं। देन यहाँ पर ग्रुप learning का पॉइंट आता है। ग्रुप learning का मतलब हो जाता है कि ग्रुप मेथड में यहाँ पर ग्रुप learning हो जाती है। ग्रुप learning में जो है बच्चे आपस में जो है सलाह करते हैं, विचार विमर्श करते हैं और उसके बाद एक कंक्लूज़न में पहुँचते हैं और उस समस्या का निवारण करते हैं। तो इस तरह से हर एक इंडिविजुअल यहाँ पर मोटिवेटेड फील करता है, उनमें किसी भी तरह का जो है हेजिटेशन नहीं रहता है, झिझक नहीं रहती है। अपनी विषय वस्तु के लिए वो लोग अगर रहते हैं, मोटिवेटेड फील करते हैं, एक दूसरे की जो है प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं बच्चे यहाँ पर। तो इस तरह से ग्रुप मेथड्स यहाँ पर बताए गए। इसके बाद law of learning के बारे में आएंगे। अधिगम के कुछ नियम हैं यहाँ पर। तो ये जो नियम है वो थॉर्नडाइक के द्वारा दिए गए हैं। कुछ यहाँ पर प्राइमरी लॉज होते हैं जिनको मुख्य नियम कहते हैं और कुछ सेकेंडरी लॉज होते हैं जिनको गौण नियम कहते हैं। तो ई एल थॉर्नडाइक ने यहाँ पर law of learning दिया है, अधिगम के सिद्धांत के बारे में बताया है, जिसमें से तीन जो है यहाँ पर प्राइमरी नियम होते हैं, मुख्य नियम जिनको कहा जाता है, और पांच जो है गौण नियम होते हैं जिनको सेकेंडरी नियम कहते हैं। तो तीन प्राइमरी लॉज कौन से हैं यहाँ पर? सीखने के मुख्य नियमों में प्राइमरी लॉज ऑफ learning में इंक्लूड होता है सबसे पहले लॉ ऑफ रेडीनेस, जिसको तत्परता का नियम कहते हैं। रेडीनेस का मतलब होता है कि आप कितना तैयार हैं अपनी learning के लिए, तो ये जो है रेडीनेस में आ जाता है। Then law of exercise, law of exercise का मतलब होता है कि आपको जो आपने जो सीखा है उसको आपको रिपीट करना है यहाँ पर, जिससे जो है आपकी learning इन्हांस हो सके। परिणाम का नियम होता है नेक्स्ट थर्ड नियम यहाँ पर प्राइमरी लॉज में आता है law of effect. Law of effect का मतलब हो जाता है कि एक चीज़ दूसरी चीज़ पर कितना प्रभाव डाल रही है, यानी कि अगर पहले से आपको स्कूटी चलाना आता है तो साइकिल चला स्कूटी चलाना आता है तो आपको कार चलाना कितना जो है कंफर्टेबल लग रहा है, बैलेंसिंग करना या कार कैसे चलाई जाती है। या आप एक एग्जांपल ले लीजिए, अगर आप साइकिल चलाना जानते हैं यहाँ पर, तो आप जब स्कूटी चलाएंगे तो यहाँ पे आपको बैलेंसिंग करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो इस तरह से जो है तीन प्राइमरी लॉज हैं जो कि थॉर्नडाइक के द्वारा यहाँ पर दिए गए हैं। इसके बाद पांच यहाँ पर गौण नियम बताए गए हैं। तो ये जो नियम है सेकंड नंबर पर लॉ ऑफ एक्सरसाइज, उसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, law of use and law of disuse. Law of use का मतलब होता है कि आपने अगर कोई एक चीज़ सीख ली है तो आप जितना उस चीज़ के बारे में प्रैक्टिस करते हैं उतना उस चीज़ में आप एक्सपर्ट हो जाते हैं। जैसे आपको अगर कार चलाना आ गया है तो आप जितना ज़्यादा कार राइड करेंगे, ड्राइव करेंगे, उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा होगा, तो आप उसमें उतना ज़्यादा जो है निपुण हो जाते हैं। इसके बाद लॉ ऑफ डिसयूज़ होता है। लॉ ऑफ डिसयूज़ का मतलब है कि अगर आपको कार चलाना आ गया है लेकिन आप उसकी चीज़ की प्रैक्टिस नहीं करते हैं, अगर उस चीज़ में आप निपुण नहीं हुए हैं तो हो सकता है कि आप कार चलाना धीरे धीरे भूल भी जाएं। तो इस तरह से जो है लॉ ऑफ डिसयूज़ होता है। मान लीजिए आप जैसे एक एग्जांपल और है कि आपकी आर्ट बहुत अच्छी है लेकिन आपने अब आर्ट करना छोड़ दिया है बिल्कुल, तो हो सकता है वो टैलेंट आपका धीरे धीरे वहीं पर ठप हो जाए। तो इस तरह से जो है ये तीन प्राइमरी लॉज हो गए। इसके बाद सेकेंडरी नियम आते हैं यहाँ पर, सीखने के सहायक या गौण नियम इनको कहते हैं, सेकेंडरी law of learning. ये भी थॉर्नडाइक के द्वारा दिए गए हैं। पांच लॉज इसमें हैं। पहले सेकेंडरी लॉज में सबसे पहले लॉ आ जाता है मनोवृत्ति का नियम, जिसको लॉ ऑफ डिस्पोजिशन कहा जाता है। देन नेक्स्ट है यहाँ पर बहु अनुक्रिया का नियम, law of multiple multiple response. Next है यहाँ पर आंशिक क्रिया का नियम, जिसको लॉ ऑफ पार्शियल एक्टिविटी कहते हैं। नेक्स्ट वन इज अनुरूपता का नियम, लॉ ऑफ एनालॉजी जिसे कहते हैं। नेक्स्ट वन इज संबंधित परिवर्तन का नियम, लॉ ऑफ एसोसिएटिव शिफ्टिंग। तो लॉ ऑफ डिस्पोजिशन का मतलब यहाँ पर क्या होता है वो समझेंगे। तो मनोवृत्ति का नियम क्या होता है, इसमें आपको बताया जाता है कि जिस चीज़ के लिए आप पॉजिटिव एटीट्यूड रखते हैं उसे आप जल्दी से गेन करते हैं, उस इंफॉर्मेशन को, उस learning को आप जल्दी से गेन कर लेते हैं, और जिसके प्रति आपका जो है निगेटिव जो है एटीट्यूड रहता है उस चीज़ को सीखने के लिए आपको काफ़ी टाइम लग जाता है। जैसे कि आप देखिए, अगर आप मैथ्स पसंद करते हैं तो आपको मैथ्स करना बहुत अच्छा लगता है, क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत अच्छा लगता है और आप इसे जो है इजीली क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको मैथ्स नहीं पसंद है तो आप इसे जो है प्रैक्टिस करने में बहुत टाइम लेते हैं, हो सकता है धीरे धीरे आप जो है मैथ्स से दूर हो जाते हों। इस तरह से सेकंड नियम यहाँ पर हो जाता है सेकेंडरी लॉज में बहु अनुक्रिया का नियम। बहु अनुक्रिया का नियम मतलब हो जाता है यहाँ पर कि अगर आपका एक गोल है, जैसे जे आर एफ क्रैक करना आपका एक गोल है, जे आर एफ तक जाने के लिए आपको कई सारे जो है पड़ाव पार करने होते हैं। जैसे कि आप पहले देखेंगे कि फर्स्ट पेपर कौन सा है, देन सेकंड पेपर कौन सा है आपका जो सब्जेक्ट मैटर होगा, देन कितनी यूनिट्स हैं, क्या सिलेबस है, क्या पी वाई क्यूज़ आए हैं। तो इस तरह से आप अलग-अलग सोर्सेज से पढ़ते हैं। तो जो जिन सोर्सेज से आपको हेल्प मिलती है उसको आप हमेशा याद रखते हैं, और जिन सोर्सेज से आपको हेल्प नहीं मिली या कोई ऐसा टॉपिक हुआ जो आपको नहीं जो है इंटरेस्ट दिया, तो उन सारी चीज़ों को आप साइड बाय साइड कर देते हैं। तो ये बहु अनुक्रिया का नियम होता है। आंशिक क्रिया का नियम कौन सा होता है? इस तरह से आंशिक क्रिया का मतलब है कि यहाँ पर थॉर्नडाइक का मानना था कि अगर एक प्रॉब्लम है तो आपको उसे छोटे-छोटे भागों में प्रेजेंट करना चाहिए बच्चे के सामने, ताकि इन भागों से बच्चा जो है कोरिलेट कर सके और उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके। तो इस तरह से यहाँ पर बताया कि जो समस्या है उसे हमें छोटे-छोटे टारगेट्स के रूप में जो है बच्चे को देना है। जैसे आपको जे आर एफ क्रैक करना है तो जे आर एफ के लिए आप ये देखेंगे कि आपको आज फर्स्ट यूनिट कवर करनी है फर्स्ट पेपर की, देन सेकंड पेपर की फर्स्ट यूनिट कवर करनी है, उसके बाद वन बाय वन आप जो है टेन यूनिट तक बढ़ते रहेंगे फर्स्ट पेपर में भी और सेकंड पेपर में भी। इस तरह से आपके paper one and paper two दोनों ही कंप्लीट हो जाएंगे यहाँ पर। तो इस तरह से ये जो है छोटे-छोटे पार्ट्स में आपको टारगेट्स दिए जाते हैं, ये आंशिक क्रिया का नियम होता है। देन यहाँ पर नेक्स्ट सेकेंडरी नियम आ जाता है अनुरूपता का नियम, लॉ ऑफ एनालॉजी से कहते हैं। लॉ ऑफ एनालॉजी का मतलब हो जाता है कि यहाँ पर अगर कोई टारगेट है, कोई जो है समस्या है, तो बच्चा रिलेट कर पाता है उस टारगेट को, उस समस्या को। यानी कि जो भी उसके पास्ट एक्सपीरियंसेस होते हैं उसमें अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम, ऐसी कोई सिचुएशन आई होती है तो यहाँ पर वो समानता देखकर उन जो है समस्या समाधान को यहाँ पर लगा देता है। नेक्स्ट नियम यहाँ पर आ जाता है फिफ्थ नंबर पर, संबंधित परिवर्तन का नियम, law of associative shifting. Law of associative shifting का मतलब हो जाता है कि यहाँ पर अगर कोई समानता होती है, एसोसिएशन बच्चा देखता है तो उस तरफ जो है मूव कर जाता है।
यानी कि यहाँ पर जो है बच्चे को हम एक न्यू सिचुएशन देते हैं, न्यू टारगेट देते हैं और उसके लिए बच्चे को एक नया स्टिमुलस जो है दिया जाता है ताकि वो उसके लिए रिस्पॉन्स कर सके। तो नया टारगेट उसके लिए स्टिमुलस का काम करेगा और उसे अचीव करने के लिए बच्चा जो जो कार्य करता है वो जो है उसका रिस्पॉन्स हो जाएगा। जैसे जे आर एफ आपका टारगेट है जो कि एक स्टिमुलस की तरह कार्य करेगा और यहाँ पर उसके लिए आप जिन जिन जो है क्रियाओं को करते हैं, जो रिस्पॉन्स करते हैं, कैसे आप फर्स्ट पेपर कवर कर रहे हैं, कैसे आप सेकंड पेपर कर रहे हैं कवर, कैसे आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, मॉक टेस्ट कैसे दे रहे हैं, पी वाई क्यूज़ कैसे जो है क्लियर कर रहे हैं, कॉन्सेप्ट कैसे बिल्डअप कर रहे हैं, तो ये सारे जो रिस्पॉन्सेज हैं आपके वो आपके जो हैं यहाँ पर रिस्पॉन्स में आ जाएंगे। इस तरह से जो है एसोसिएटिव शिफ्टिंग का लॉ है यहाँ पर। तो ये जहाँ पर आठ नियम हो गए जो कि थॉर्नडाइक के द्वारा दिए गए हैं। तीन यहाँ पर प्राइमरी नियम थे और पांच यहाँ पर सेकेंडरी नियम थे। टोटल आठ नियम है यहाँ पर। law of learning है ये। देन एजुकेशनल इम्प्लीकेशन क्या है law of learning का, वो यहाँ पर समझेंगे। तो एजुकेशनल इम्प्लीकेशन किसी भी चीज़ का बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्लैरिटी होती है इससे हमें हमारे एम के लिए। law of learning जो है, अधिगम के जो सिद्धांत हैं वो हमें हमारे टारगेट के बारे में बताते हैं। तो जब बच्चे को उसका टारगेट जो है क्लियर होता है, स्पष्ट होता है, तो उससे जो है बच्चा एक अपने एफर्ट की ओर बढ़ता है कि कैसे मैं इस टारगेट को अचीव कर सकूं। नेक्स्ट यहाँ पर हो जाता है educational implication law of learning का कि उपयुक्त ज्ञान होता है और क्रिया का चयन कर सकते हैं बच्चे यहाँ पर। Selection of action and appropriate knowledge. तो इस तरह से लॉज के थ्रू बच्चे यहाँ पर देखते हैं कि क्या नॉलेज उनके लिए अप्रोप्रिएट है, क्या नॉलेज से वो जो है आगे अपने गोल्स को अचीव कर सकते हैं, उन सारी नॉलेज को बच्चा यहाँ पर अडॉप्ट करता है। देन अभ्यास के लिए जागृत होते हैं बच्चे। तो लॉ ऑफ एक्सरसाइज जो है वो बच्चे को बताता है कि अगर वो बार-बार किसी चीज़ का अभ्यास करते हैं तो उस चीज़ में वो जो है निपुण हो जाते हैं और वो चीज़ जो है बच्चा कभी भूलता नहीं है। तो यहाँ पर नेक्स्ट लॉ हो जाता है तत्परता का नियम, यानी कि रेडीनेस के बारे में भी बच्चे जो है जागरूक होते हैं यहाँ पर। लॉ ऑफ रेडीनेस जो है प्राइमरी नियम यहाँ पर थॉर्नडाइक के द्वारा जो दिया गया है उसमें उन्होंने बताया है कि बच्चा जितना सीखने के लिए तत्पर होगा, जितना जागरूक होगा, जितना उसका पॉजिटिव एटीट्यूड होगा, उतनी ही जल्दी वो अपनी learning को रिसीव करता है। नेक्स्ट जो यहाँ पर एजुकेशनल इम्प्लीकेशन होता है law of learning का, वो हो जाता है स्ट्रेस फ्री जोन मिलता है यहाँ पर बच्चे को, क्योंकि बच्चे अपने टारगेट के लिए कंटिन्यूअसली एफर्ट किया करते हैं तो उन एफर्ट्स के थ्रू ही उन्हें अपना टारगेट मिल जाता है और उन्हें जो है किसी भी तरह का स्ट्रेस या डिप्रेशन नहीं देखना पड़ता है।
नेक्स्ट यहाँ पर एक्सपीरियंस ट्रांसफ़र की बात की कही गई है। अनुभव का स्थानांतरण होता रहता है। स्थानांतरण क्यों होता है यहाँ पर? क्योंकि बच्चा अपनी learning को इन्हांस कर रहा है, एक लेवल से दूसरे लेवल तक पहुँचता है। इस तरह से उनके एक्सपीरियंस जो है ट्रांसफ़र होते रहते हैं अभ्यास के थ्रू, क्योंकि वो सतत जो है रूप से उसमें अभ्यास किया करता है। यूज़ ऑफ मोटिव्स यहाँ पर हो जाता है। नेक्स्ट एजुकेशनल इम्प्लीकेशन, मोटिव्स का मतलब हो जाता है कि यहाँ पर जब बच्चे को एक हम सुटेबल इन्वायरमेंट देते हैं और उसकी मोटिवेशन के कुछ फैक्टर्स दे देते हैं जो उसे परमानेंटली जो है मोटिवेटेड रख सके, तो यहाँ पे बच्चे को अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में कहीं भी कोई ऑब्स्टिकल नहीं देखना पड़ता है। Thank you everyone. Learning के बचे हुए टॉपिक्स को हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे।